513 करोड़ की सुपरहिट फिल्म Bahubali. अगर मैं आपसे पूछूं कि इस फिल्म के हीरो का नाम बताइए तो आप झट से कह देंगे प्रभास। अगर मैं आपसे पूछूं कि इस फिल्म के डायरेक्टर का नाम बताइए तो भी आप कह देंगे राजा मौली। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि इस फिल्म के हिंदी डब राइटर का नाम बताइए तो शायद आपको सोचना पड़ेगा। जी हाँ, 513 करोड़ की सुपरहिट फिल्म में हिंदी डब राइटर जिनके बारे में आज हम बात करेंगे। नमस्कार, मैं महावीर आप सभी का स्वागत करता हूं Bollywood Calendar के इस सेगमेंट में जिसका नाम है जीवन यात्रा। मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करने वाले ये मशहूर राइटर, जिनके पिता किसान थे और माँ प्राइमरी स्कूल टीचर थी। 500 रुपए की सैलरी थी, उसके बावजूद बच्चों को कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाया। बचपन से इनको पढ़ने का बहुत शौक था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मशहूर script, dialogue, song writer Manoj Muntashir की।
गलत किया देवसेना। औरत पर हाथ डालने वाले की उंगलियां नहीं काटते, काटते हैं उसका गला।
फिल्म Bahubali से रिलेटेड Manoj Muntashir जी ने अपना एक किस्सा एक इंटरव्यू में बताया। वो बताते हैं कि हैदराबाद के एक स्टूडियो में वो बैठे थे जहां कुछ गानों को लेकर डिस्कशन चल रही थी। वहीं दरवाजे से एक व्यक्ति आता है और शांति से अपनी एक सीट पे जाके बैठ जाता है। उसके बाद Manoj Muntashir वापस मुंबई आ जाते हैं। मुंबई आने के बाद 3 दिन के बाद उन्हें एक कॉल आती है। वो कॉल थी राजा मौली की और वो मुझसे कहते हैं कि आपको मेरी फिल्म Bahubali के लिए डायलॉग्स लिखने हैं। मैंने उनसे कहा कि आपने गलत जगह फ़ोन मिलाया है, आपको गुलजार साहब या जावेद अख्तर साहब के पास जाना चाहिए। लेकिन फिर भी राजा मौली साहब ने कहा कि नहीं, आप ही मेरी फिल्म Bahubali के लिए हिंदी डब डायलॉग्स लिखेंगे।
मनोज जी का जन्म 27 फरवरी 1976 को यूपी के अमेठी जिले में हुआ था। मनोज बताते हैं कि 16 साल पहले स्टार टीवी के एक अधिकारी ने मेरा काम देखा था। एक दिन उन्होंने मुझे बुलाया और पूछा कि अमिताभ बच्चन से मिलोगे? वो मेरे संघर्ष के दिन थे, तो मुझे लगा कि मजाक हो रहा है। फिर वो मुझे एक होटल ले गए जहां मेरी मुलाकात अमिताभ बच्चन से हुई। 20 मिनट की मीटिंग के बाद मेरा सिलेक्शन हुआ और साल 2005 में कौन बनेगा करोड़पति के लिए lyrics लिखने का मौका मिला। और मनोज जी ने न सिर्फ Bahubali बल्कि half girlfriend, Rustom, M S Dhoni, Veerappan, Sanam Re, baby, PK, EkWillan जैसी 3 दर्जन से अधिक फिल्मों में गाने और डायलॉग्स लिखे।
सर हम सोच रहे थे कि हम कर क्या रहे हैं। हम एक क्रिकेटर हैं लेकिन टीसी का काम कर रहे हैं यहाँ खड़गपुर स्टेशन पे। ये बात नहीं है कि हमको ये काम छोटा लगता है सर, लेकिन हमको ये समझ में नहीं आ रहा कि हम यहाँ से आगे कैसे खेलेंगे। रोज हमारी लाइफ में क्या चल रहा है सर हम ही जानते हैं। आठ हजार तेरह अप और आठ हजार उनतीस डाउन के।
तीन हजार रुपए पाकर खुद को अमीर समझने लगे थे। ये किस्सा है साल 1999 का, जब पहली बार Manoj Muntashir साहब मुंबई पहुंचे। वहां उन्हें अनूप जलोटा ने एक भजन लिखने के लिए कहा। भजन उन्होंने पहले कभी लिखा नहीं था, जिस वजह से उन्हें काफी दिक्कत हुई, लेकिन पैसों की जरूरत थी तो उन्होंने वह भजन लिखा। उसके मेहनताने के रूप में अनूप जलोटा जी ने उन्हें तीन हजार रुपए का चेक दिया। वो उनकी पहली सैलरी थी और आप यकीन नहीं करेंगे, वो तीन हजार रुपए पाकर वो अपने आप को अमीर समझने लगे। उनके लिखे गानों में वो नशा है जहां प्रेमी अपनी महबूबा की galliyan याद करता है। उनके अल्फाज प्रेमी को जीने की वजह देते हैं। तेरे संग यारा कौन तुझे यूं प्यार करेगा, नई पीढ़ी के प्रेम दीवानों के लिए लव एंथम बना। और तेरी galliyan गाने के लिए Manoj Muntashir साहब को ढेर सारे अवार्ड मिले।
तू मेरी नींदों में सोता है, तू मेरे अश्कों में।
हम उम्मीद करते हैं Manoj Muntashir साहब Bollywood का कद यूं ही बढ़ाते रहेंगे और आप देखते रहिए Bollywoodcalendar.com। 25 तारीख को हमारा एक कॉन्टेस्ट है जिसमें हम आपको दे रहे हैं JBL Duet Mini headphones और उसके बारे में ज़्यादा जानकारी आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो देर किस बात की है, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें।